Good morning guys, how are you all. उम्मीद करती हूँ आप सभी अच्छे होंगे। और आज के इस लेक्चर में हम डिस्कस करने जा रहे हैं लास्ट ईयर का एग्ज़ाम जो कि आपका 2022 में कंडक्ट करवाया गया था। htet pgt biology के 60 क्वेश्चन को हम डिस्कस करने जा रहे हैं। So let's start without wasting any more time. Uh, 91, which one of the following codon do not specify the, जो आर्जिनिन के लिए स्पेसिफाई नहीं करता, ये ऊपर के तीनों ही स्पेसिफाई करते हैं, ठीक है। और लास्ट का जो ए जी यू है ये इसके लिए कोडोन नहीं है। ओके, क्लियर है? मैं उम्मीद करती हूँ कि आपको क्वेश्चन सब कुछ समझ में आ रहा होगा, ठीक है। So A U G is your right answer. Then now we will talk about the second question. Which one of the following is the X linked recessive disease है। इसमें आपको पता है हीमोफीलिया, ये तो बिल्कुल ही इजी क्वेश्चन था। अगर आपको थोड़ी सी भी बेसिक नॉलेज है तो आप यहाँ से इसका आइडिया लगा सकते हैं, ठीक है। मैं एक बार हाईलाइटर ले लेती हूँ सो दैट, ओहो डबल हाईलाइट कैसे हो गए आपका। इसका जो राइट आंसर है वो फर्स्ट है, हीमोफीलिया, ठीक है। ये डायबिटीज़ है, ये हार्मोन से होने वाली प्रॉब्लम्स हैं, ठीक है। So haemophilia is your right answer, clear है? ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन है जी आपका, which one of the following is responsible for failure of vaccine in infant. बच्चों में कौन सी चीज़ है जो रिस्पॉन्सिबल है वैक्सीन के फेलियर के लिए, तो वो होती है maternal antibodies. Maternal antibodies is your right answer. Okay, clear है, सभी को समझ में आ रहा होगा, ठीक है। Now next question, which of the following is incorrect for snakes snake. ठीक है, सांपों के बारे में आपको गलत स्टेटमेंट जो है वो चूज करनी है। ये एनिमल किंगडम से आ, आ, मतलब NCERT से 11th क्लास के आपसे जो है वो डायरेक्ट क्वेश्चन पूछा गया है। इसमें bones of palate are movable, ये बात ठीक है। Ribs are freely free free ventrally होती है, बिल्कुल ठीक बात है। Snakes snakes are sensitive to airborne vibration के बिल्कुल राइट बात है। लेकिन पेक्टोरल ग्रिडल जैसी कोई भी स्ट्रक्चर जो है स्नैक्स में प्रेजेंट नहीं होती, ठीक है। स्नैक तो सभी ने देखे होंगे सांप, ठीक है। Then armadillo contribute to the development of vaccine. ये एक साइंटिस्ट है जिसने वैक्सीन के कौन सी वैक्सीन के लिए अपना कंट्रीब्यूशन दिया है। सो ये ये है आपकी लेप्रोसी, ठीक है। ये कुष्ठ रोग एक डिजीज होती है, उसके लिए इस साइंटिस्ट ने जो है वो अपना योगदान दिया है।
अब आपको बताना, ये तो बहुत ही आसान क्वेश्चन था। Chemically F S H follicle stimulating hormone, इसका नेचर कैसा होता है? सो, बहुत ही आसान क्वेश्चन है, जल्दी से कमेंट सेक्शन में कमेंट करके बताइए मुझे कैसा नेचर होता है इसका। ग्लाइकोप्रोटीन नेचर का होता है ये हार्मोन, ठीक है, क्लियर है जी। Okay, now move on to the next question. Antisense technology क्या होती है? When a piece of RNA that is complementary in sequence is used to stop the expression of a specific gene. This is your right answer. ठीक है, ये किसी भी जीन के एक्सप्रेशन को स्टॉप करने के लिए इस टेक्नोलॉजी का यूज़ किया जाता है। बाकी तीनों स्टेटमेंट रॉन्ग हैं, ठीक है। देन अब हम बात करते हैं which of the following statement is wrong about the mitochondrial DNA और न्यूक्लियर डीएनए के बारे में कौन सी बात जो है वो रॉन्ग है। So is is your right answer they differ in type of base. Base के मामले में में जो है वो डिफरेंस देखा जाता है, ये बात रॉन्ग है। बाकी तीनों ही चीज़ें ठीक है। डिफर करते हैं जीसी कंटेंट में, बिल्कुल ठीक बात है। डिफर करते हैं बायो डेंसिटी वैल्यू में, ठीक है, बिल्कुल ठीक बात है। डिफर करते हैं मेल्टिंग टेम्परेचर में, ये बात भी ठीक है। लेकिन रॉन्ग स्टेटमेंट यही है कि वो बेस में डिफर करते हैं, ठीक है। देन अब हम बात करते हैं which of the following is correct sequence of the components in a reflex action में कौन सी सीक्वेंस का जो कंपोनेंट है वो सही है, ठीक है। सो इस ये बिल्कुल ही इजी क्वेश्चन है, आपने छोटी क्लासेस में भी पढ़ा होगा, ठीक है। सो क्या होता है इसमें, सबसे पहले रिसेप्टर से सेंसरी न्यूरॉन, ठीक है, सेंसरी न्यूरॉन के पास मैसेज जाता है, कौन लेके जाते हैं, ठीक है। देन स्पाइनल कॉर्ड से मोटर न्यूरॉन वापस जो है वो मसल के पास अपना मैसेज लेके आती हैं। So your right answer is third, ठीक है। जहाँ पे भी आपको मोटर न्यूरॉन दिख जाए सेकंड में ही मसल से, आपको पता है रिसेप्टर, ठीक है। जहाँ पे ये थोड़ा सा समझ से करने वाला क्वेश्चन था। देन नेक्स्ट क्वेश्चन है, फर्स्ट टेट्रापोड जो है आपको किस पीरियड में दिखाई देते हैं, ठीक है। सो जल्दी से इसका आंसर कीजिए। ये आपके डिवोनियन पीरियड में फर्स्ट टेट्रापोड टेट्रापोड्स जो है वो अपीयर हुए थे। This is your right answer. Now move on to the next question. Which one of the following cells maintain a current of water in a sponge? Sponge में वाटर करंट को कौन मेंटेन करता है? ये तो बहुत ही आसान क्वेश्चन है, ठीक है। कौन मेंटेन करता है? कोनोसाइट्स की सेल। कोनोसाइट्स की सेल को ही हम कॉलर सेल्स कॉल करते हैं, ठीक है। यहाँ पे अगर कॉलर सेल दिया होता तब भी बात सेम ही थी, कोनोसाइट और कॉलर सेल एक ही बात होती है, ठीक है, same thing. Read the following statements and choose the correct option. आपको बताना है इसमें से कौन सा जो है वो करेक्ट है, which one is the correct answer. So इसका जो है आपका pyramid of number in grassland ecosystem में अपराइट होता है, ये बात सही है बिल्कुल, ठीक है। Pyramid of biomass in aquatic ecosystem में इन्वर्टेड होता है, हाँ एक्वेटिक में हमेशा ही इन्वर्टेड देखने को मिलेगा आपको, जो इकोसिस्टम जो है वो इन्वर्टेड मिलेगा। सो, आपका first A and D is your right answer, ठीक है। दो क्यों हाईलाइट हो गए हैं, ओनली सिंगल ही हाईलाइट करना था, ए एंड डी, ठीक है। समटाइम क्वेश्चन जो है आपका इसमें फोर्थ भी, अ, जो है वो दिया गिवन था इसमें, कौन सा था ये question, one and fourth. Conchology, conchology is the study of, किस चीज़ की स्टडी होती है भाई कोंकोलॉजी में? सेल्स ऑफ मोलस्का की स्टडी की जाती है, ठीक है। बहुत ही आसान क्वेश्चन है, बट थोड़ा सा यू नो, डायरेक्टली NCERT में ऐसा कुछ भी गिवन नहीं है। Which one of the following is no no true about the virion के बारे में सही नहीं है, कौन सा सही नहीं है भाई? इंट्रासेलुलर, सेल के अंदर प्रेजेंट होता है, ये बात सही नहीं है। बाकी एक्स्ट्रा सेलुलर होता है, ये सेलुलर होता है, क्रिस्टल, क्रिस्टल भी फॉर्म होते हैं इसकी, ये बात तीनों ही बातें सही है, ठीक है। The union of sinus venosus with right auricle in some cases in mammals is marked extremely by, ठीक है, किससे मार्क्ड होता है? सल्कस टर्मिनलिस, ठीक है, okay. Which of the following enzyme is present on outer membrane of mitochondria में प्रेजेंट होता है? कौन सा enzyme? Monoamine oxidase enzyme present होता है, ठीक है, क्लियर है, बाकी के तीनों रॉन्ग हैं। ये थोड़ा टिपिकल क्वेश्चन था। The cartilage that forms the laryngeal prominence during the male adolescence, ठीक है, सो किसमें पाई जाती है cartilage? Thyroid. Okay, this is your right answer. The next question is protogynous hermaphrodite refers to the organism that are born female and some point in their lifespan change sex to male. The example of protogyny. Protogyny एक ऐसी कंडीशन होता है जिसमें या तो मेल पहले मैच्योर हो जाता है, फीमेल बाद में मैच्योर होती है, समटाइम फीमेल पहले मैच्योर हो जाती है, मेल बाद में मैच्योर होता है। या हर्माफ्रोडाइट तो बाइसेक्सुअल हो गया, तो इसमें जो है वो पहले जो है वो फीमेल मैच्योर हो रही है, बाद में मेल बनता है। तो ऐसा किस में देखने को मिला है, ऐसी कंडीशन किस में देखने को मिलती है? ड्वार्फ एंगल फिश में देखने को मिलती है ऐसी कंडीशन। ओके, देन अब हम बात करते हैं नीजल ग्रेन्यूल्स जो होते हैं, ये आपने देखा होगा अगर आपने नर्व की या न्यूरॉन सिस्टम, नर्व की अगर आपने स्ट्रक्चर देखी है तो वहाँ पे नीजल ग्रेन्यूल्स का जिक्र होता है। तो नीजल ग्रेन्यूल्स किस चीज़ से मिलकर बने होते हैं, तो ये आपके आरएनए और प्रोटीन से मिलकर बनी हुई चीज़ है, ठीक है, क्लियर है। बहुत ही आसान क्वेश्चन था। With the help of codes given below select the pairs of species condiments, मतलब स्पाइसेस के पेयर कौन से सही हैं, कोड्स जो दिए गए हैं कौन सा पेयर जो है वो स्पाइसेस का सही है वो आपने बताना है। हाँ, ये क्वेश्चन हम मान सकते हैं कि टिपिकल है थोड़ा। सो, इसमें जो आपका सी और ई है वो राइट है आपका, ठीक है, C and E is your right answer. Okay, so your right answer is third. Clear है। देन नेक्स्ट क्वेश्चन पे आ जाते हैं, which is use as a fish bait की तरह किसे यूज किया जाता है? ये समटाइम जो है वो लीच को भी ऐड किया जाता है, कुछ टाइम पे फेरिटिमा। इनमें इस क्वेश्चन में डाउट था कि इसका मतलब क्वेश्चन जो है वो एग्ज़ाम में सेंटर ने जो है वो दोनों फर्स्ट और थर्ड दोनों को ही ठीक किया हुआ है, ठीक है, लीच और फेरिटिमा कैचुआ, ठीक है। हाँ, P B R three twenty two used as a vector for cloning, किस की क्लोनिंग के लिए वेक्टर यूज़ किया जाता है? मॉडिफाइड बैक्टीरियल प्लाज्मिड आपको पता है एज ए वेक्टर यूज़ किया जाता है किसी, क्लियर है। प्लाज्मिड को एज ए वेक्टर यूज़ किया जाता है क्लोन करने के लिए किसी भी जीन ऑफ इंटरेस्ट को। And then sickle cell anemia is a result is the result of which type of mutation in hemoglobin gene में, हीमोग्लोबिन जीन में किस टाइप के जो है वो म्यूटेशंस देखने को मिलती हैं। सो, इसका राइट आंसर है जी आपका पॉइंट म्यूटेशन। आपको पता है पॉइंट म्यूटेशन क्या होती है, सिंगल बेस पेयर में कोई भी चेंज आने से जो है वो sickle cell anaemia disease cause हो जाती है। एक सिंगल बेस पेयर में चेंज आना, ठीक है, एक पॉइंट, तो उसे हम बोलते हैं पॉइंट म्यूटेशन। पॉइंट म्यूटेशन से ये जो डिजीज होती है sickle cell anaemia is the result of which type of mutation, that is the point mutation. Okay, clear है। While migrating larva of Ascaris takes place its fourth molt in, ठीक है, इसका आंसर दीजिए जल्दी से। ये इंटेस्टाइन में होता है। Larva of Ascaris takes place its fourth molt में, मोल्ट में जो चेंज होता है वो होता है हमारा इंटेस्टाइन में। देन नेक्स्ट क्वेश्चन, ये थोड़ा सा अजीबोगरीब क्वेश्चन था, which one of the following, ये एंजाइम से पूछा हुआ है, हायर लेवल का, वैसे तो मतलब इतना डिटेल में कॉन्सेप्ट इलेवन ट्वेल्थ में तो नहीं पढ़ाया जाता, बट, uh, मास्टर्स में ज़रूर आप पढ़ते हैं इसके बारे में। Which one of the following is the systematic name for lactate dehydrogenase, किस तरह से आप नेमिंग देते हैं किसी भी एंजाइम को, ठीक है। सो इसका एक प्रॉपर रूल होता है। uh, इसका आंसर है जी आपका वन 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 टू सेवन, इसका जो है वो, uh, ये फॉर्मूला है इस लैक्टेट डिहाइड्रोजिनेज का, ठीक है। सी डी एट सेल क्या रिकॉग्नाइज, रिकॉग्नाइज करते हैं एंटीजन जो कहाँ पे प्रेजेंट होते हैं, वो इन उन एंटीजन को रिकॉग्नाइज करती है सी डी एट सेल जो प्रेजेंट होते हैं हिपेटोसाइट्स पे। कहाँ पे प्रेजेंट होते हैं जी? हिपेटोसाइट्स पे। क्लियर है। देन नेक्स्ट क्वेश्चन हम देखते हैं, एपिडर्मल स्केल्स के बहुत ही आसान क्वेश्चन था ये कि कहाँ पे प्रेजेंट होते हैं, ये आपके प्रेजेंट होते हैं लिजार्ड में, रैबिट में, स्क्वालिडोन फिश में, फ्रॉग में नहीं पाई जाती है। एपिडर्मल स्केल जो है वो आ, या तो स्नैक में होते हैं या लिजार्ड में होते हैं, ठीक है। रेप्टा जितने भी रेंग कर चलने वाले जो होते हैं ना एनिमल्स, उनमें होता है। Which one of the following is not needed during the formation of acetyl coenzyme A from pyruvic acid से, जब uh, किस चीज़ की ज़रूरत नहीं होती जब फॉर्मेशन होती है एसिटाइल कोएंजाइम ए की पायरुविक एसिड से, किस चीज़ की ज़रूरत नहीं होती? ये है जी हमारा थर्ड, एकोनिटेज, एकोनिटेज एंजाइम की ज़रूरत नहीं होती। सेलेक्ट द गलत statement geological periods era using the codes given below. ये है जी आपकी गलत स्टेटमेंट कौन सी है, खुद से ही बता देंगे, ये तो बहुत आसान है, एवोल्यूशन चैप्टर में से पूछा गया है। हम्म, this is your right answer, ठीक है। डिवोनियन के बाद में Silurian period, then Carboniferous, Carboniferous period आता है आपका, ठीक है, क्लियर है। देन आपका क्वेश्चन नेक्स्ट है, skull is membrane of Ratite, किस मेम्बर्स ऑफ रोटिटे से इनकी जो स्कल मिलती है? अम, ये है जी आपके, जल्दी बताइए, ड्रोमा इगोनाथस टाइप, ड्रोमाग्नाथस टाइप, ड्रोमाग्नाथस टाइप की जो स्कल होती है मेंबर्स ऑफ रोटिटी। हाँ, ये तो बिल्कुल ही आउट ऑफ सिलेबस सा ही लग रहा था question. Select the correct definition of osmosis की करेक्ट डेफिनेशन बताइए, ये तो बहुत आसान क्वेश्चन था। ऑस्मोसिस एक ऐसा प्रोसेस होता है जिसमें वाटर की मूवमेंट होती है थ्रू एसपीएम। अब मैंने इसका आपको आंसर दे दिया है, तो आप चारों ऑप्शन में से चूज करके बता भी सकते हैं which one is the right.
जो बात मैंने कही है वो कौन सा है, ये है आपका right answer. Movement of water from its higher concentration to low concentration through SPM, semi permeable membrane. ठीक है, length of food chain is in, food chain जो है वो लिमिटेड होती है। लेंथ जो है फूड चेन की वो किसमें लिमिटेड होती है, थ्री से फोर ट्रॉफिक लेवल ही आपको देखने को मिलता है फूड, किसी भी फूड चेन में। ठीक है, इससे ज़्यादा नहीं देखने को मिलते। क्लियर है जी। The DNA polymerase used in PCR, जो पीसीआर में डीएनए पॉलीमरेज का यूज़ किया जाता है वो कहाँ से मिलता है, जल्दी बताइए। वो मिलता है जी थर्मस टैग डीएनए पॉलीमरेज जो है वो थर्मस एक्विटस बैक्टीरिया से निकाला गया है जी। ठीक है, बहुत ही आसान क्वेश्चन है ये, बार बार इस क्वेश्चन के आने के चांसेस हैं, तो इस क्वेश्चन को थोड़ा ध्यान से देख लीजिए। Biological oxygen demand of waste water is determined by using, measuring the amount of, ये बीओडी क्या होती है, ये तो बिल्कुल ही डायरेक्ट क्वेश्चन आपका NCERT से पूछा गया है। ये होती है जी आपकी ऑक्सीजन का कंजप्शन पता लगता है हमें बीओडी के अंदर। ठीक है, Biological oxygen demand of waste water is determined by measuring the amount of oxygen. जितनी ज़्यादा ऑक्सीजन कंज्यूम हो रही है पता लग रहा है कि ऑर्गेनिक मैटर बहुत ज़्यादा है। ठीक है, उसको डाइजेस्ट करने में, क्योंकि हम बैक्टीरिया ऐड करते हैं ना उसमें। The vegetative propagation in Eichhornia takes place. Vegetative propagation जो कॉर्निया में होती है वो किसके थ्रू होती है, ऑफसेट के थ्रू। ऑफसेट का ही एग्जाम्पल है इकोर्निया क्रेप्सिस। ठीक है, Which one of the following is not an example of genetically modified organism का एग्जाम्पल नहीं है, कौन सा नहीं है जी? ग्लोफिश सुना हुआ है, फ्लावर सावर सुना हुआ है, गोल्डन राइस सुना है, लेकिन मोले टाइप का कोई भी हमने वर्ड नहीं सुना कभी। सो ये बिल्कुल ही इन, हम ऑप्शन से भी एलिमिनेट कर सकते हैं। ठीक है, अपने राइट आंसर तक पहुंच सकते हैं। सेलेक्ट द गलत स्टेटमेंट आपको इसमें से बतानी है कौन सी गलत स्टेटमेंट है। So Umbel is a cymose type की inflorescence in which short flat stalks spread from a flattened receptacles. बिल्कुल ठीक बात है ये तो। Racemose is an inflorescence in which sessile flower are borne basipetal, ये बात भी सही लग रही है। Spike is a racemose inflorescence having a sessile flower, this is your, नहीं नहीं हाँ इसमें सॉरी करेक्ट स्टेटमेंट पूछी गई है ना, मैंने ध्यान से नहीं पढ़ा था क्वेश्चन। सो ये आपकी करेक्ट स्टेटमेंट है, बाकी तीनों ही रॉन्ग है। कुछ कुछ मिस्टेक्स इनमें दे रखी है, अगर आप NCERT रीड करेंगे तो आपको पता भी लग जाएगा। Spike is a racemose type inflorescence having a sessile flower. ठीक है, जहाँ पे ये ओनली वर्ड आ जाता है ना, मोस्टली वो क्वेश्चन आपको रॉन्ग ही मिलेगा, ठीक है, थोड़ा सा इसको ध्यान रखना, 90% वो क्वेश्चन रॉन्ग ही होता है। Photomorphogenesis in response to red and far red light is regulated by, is regulated by the phytochrome hormone से, एक लाइट हार्मोन होता है, ठीक है, उससे रेगुलेट होता है ये फाइटोक्रोम ऑरेंज कलर का। Um, endonuclease enzyme are responsible for the cleavage. किस, ये एंजाइम किसको क्लीव करने का काम करता है? ये एंजाइम क्लीव करने का काम करता है, फॉस्फोडाइस्टर बॉन्ड को ब्रेक करने का काम करता है, ठीक है। द नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका taxonomical aids where plants and animals are recognized based on the contrasting character. आपको पता है कंट्रास्टिंग करेक्टर की बात जो है वो हम हमेशा की के अंदर देखते हैं, जिसमें दो स्टेटमेंट दी होती है। सांप ब्लैक कलर के होते हैं, सांप जो है वो, अ, वाइट होते हैं। तो दो कंट्रास्टिंग करेक्टर है, एक ही मतलब जानवर के बारे में पूछी गई तो इनमें से एक राइट होती है, तो हम मतलब करेक्टरिस्टिक्स के बेस पे एंड तक पहुंचते हैं, तो ऐसा की के अंदर दिया जाता है, ठीक है, और किसी में भी नहीं दिया जाता। द नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका the final acceptor of electron in the electron transport chain में फाइनल एक्सेप्टर कौन होता है इलेक्ट्रॉन ट्रांसपोर्ट चेन में? वो होता है जो आपका ऑक्सीजन, ठीक है। Final acceptor of electron in the electron transport chain, ये तो आपको पता है कॉम्प्लेक्स के अंदर लगा होता है, ये तीनों चीजें, ठीक है, कॉम्प्लेक्सेस होते हैं। Uh, select the correct sequence, correct order बताना है सीरियल स्टेज ऑफ लिथोसीर का। ये थोड़ा सा याद अगर किसी ने पढ़ा होगा तभी कोई बच्चा इसका आंसर कर पाएगा, अदरवाइज तो नहीं, ठीक है। सो इसका राइट आंसर है आपका क्रिस्टोस लाइकेन के बाद में आती है हमारी फोलियस लाइकेन, उसके बाद में हर्ब्स आते हैं, देन श्रब, श्रब स्टेज आती है, ठीक है। So this is your right answer. Correct order पूछा है ना, फोलियस के बाद में हर्ब आते हैं, क्रिस्टोस लाइकेन के बाद में herb, foliage, then herb, then shrub. The world summit on sustainable development was held at, ये इसके द्वारा की गई थी भाई, ठीक है, जॉन बर्च के द्वारा, John Birch. In plant word P A R is the abbreviation for photosynthetically active radiation. ये तो बहुत ही आसान क्वेश्चन था जी, ठीक है, पी आर की फुल फॉर्म पूछी गई थी। द नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका consider the following statement and choose the correct answer using the codes given below, ठीक है, करेक्ट आंसर बताना है। सो माइकोप्लाज्म में लैक होती है, हाँ ये बात बिल्कुल ठीक है, माइकोप्लाज्म में कोई भी सेल वॉल प्रेजेंट नहीं होती। Mycoplasm are resistant to antibodies that target करते हैं सेल वॉल सिंथेसिस को, ये बात भी ठीक है, ठीक है, बट ये आर एक ही एक्सप्लेनेशन नहीं है। So your right answer is second. ये क्वेश्चन इजी लगा मुझे। Which of the following is not a free living nitrogen fixing bacteria नहीं है, कौन सा नहीं है भाई free living nitrogen fixing bacteria? Frankia नहीं है, बाकी तीनों ही free living nitrogen fixing bacteria है। क्लेबसिएला, क्लोस्ट्रीडियम, बेजरनिकिया, ठीक है, ये तीनों ही फ्री लिविंग है, सिर्फ फ्रैंकिया को छोड़ के। क्लियर है? Consider the following statement, surgeon reason पूछा गया, CNG is considered safer than LPG। क्या है भैया ये? तो गलत है। सेफर, इतना सेफर एलपीजी से तो क्या ही है, ठीक है। एलपीजी रिलीज करती है carbon dioxide and it's difficult to disperse, हाँ ये बात ठीक है। A is not correct but R is correct. Your right answer is fourth. ठीक है, मैच द, आपको कॉलम को मैच करना है, कॉलम वन एंड टू, ठीक है, कि, कि किसमें जो है ये साइकिल प्रेजेंट होती है किसमें नहीं। सो हैप्लोन्टिक लाइफ साइकिल जो है वो आपकी क्लेमाइडोमोनास के अंदर होती है, ठीक है। वन सेकेंड मैं यहाँ पे पेन लेती हूँ सो that किसमें होती है, क्लेमाइडोमोनास के अंदर। और आपकी जो डिप्लोन्टिक लाइफ साइकिल है वो फिकस में इसमें प्रेजेंट होती है। देन आपकी जो डिप्लोन्टिक लाइफ साइकिल और किसमें होती है, एक्टोकार्पस में भी डिप्लोन्टिक होती है आपकी, ठीक है। इसके अलावा ये तो इसका क्लियर ही हो गया कि ट्राइफेजिक लाइफ साइकिल जो है वो पॉलीसाइफोनिया में प्रेजेंट होती है। लास्ट वाला, अगर कोई एक या दो भी आपको प्रेजेंट है तब भी आप इस क्वेश्चन का आंसर निकाल पाएंगे। हैप्लोन्टिक लाइफ साइकिल किसमें प्रेजेंट होती है जी, क्लेमाइडोमोनास, ठीक है, और डिप्लोन्टिक फिकस, फिकस में। क्लियर है। सो आपका राइट आंसर जो है वो हो जाता है यहाँ पे फर्स्ट। क्लियर है। देन नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका कोमेंसलिज्म। इसका आंसर आप सभी बच्चे कमेंट सेक्शन में देंगे, बहुत ही आसान क्वेश्चन है ये, ठीक है। बताइए, जल्दी बताइए। हम्म, एक मिनट, थोड़ा सा कंफ्यूजन हो गया जी, इसे कैसे हुआ। हम्म, नहीं नहीं ठीक है, फर्स्ट ही है इसका आंसर। एक आपको पता है कमेंसलिज्म एक ऐसी सिचुएशन होती है जिसमें एक को तो फायदा होता है, दूसरा न्यूट्रल होता है। So your right answer is fourth. ठीक है, ये सारे क्यों हाईलाइट हो गए? ठीक है, चलो पेन का सहारा ले लेते हैं तब तक। एक स्पीसीज न्यूट्रल होती है कमेंसलिज्म में, एक को बेनिफिट होता है। The number of chromosome in somatic cell of onion is 16. How many DNA molecule are there in a root tip cell of a onion during metaphase, metaphase stage of a cell cycle? कितने नंबर होते हैं इसके आप कैलकुलेट कर सकते हैं अगर आपको फार्मूला पता है देन। इसका राइट आंसर है जी आपका 32। पूछा है ना रूट टिप में, आपका राइट आंसर है 32। The oxygen scavenging in Frankia induce करती है root nodule for nitrogen fixation. ये क्या करते हैं, फ्रैंकिया क्या करता है, इंड्यूस करवाता है रूट की नोड्यूल्स में, रूट की नोड्यूल्स को फॉर नाइट्रोजन फिक्सेशन के लिए। इज कैरिड आउट बाय किसके द्वारा किया जाता है ऑक्सीजन को सिक्वेंजिंग का काम फ्रैंकिया में? इसका आंसर आप खुद से देंगे तो मुझे बहुत ही अच्छा लगेगा। हैप्नोइड्स में, हैप्नोइड्स में इस तरह की कंडीशन देखने को मिलती है। One second. हाँ, select the correct statement in reference to the pollen tube के रेफरेंस में। ये तो बहुत आसान क्वेश्चन है, इसको तो आप कर ही लेंगे। ठीक है, पॉलन ट्यूब के रिस्पॉन्स में इन चारों में से एक राइट आंसर चूज कीजिए जरा। कीमोट्रॉपिक मूवमेंट होती है, ठीक है, कैसी मूवमेंट होती है इसमें? Chemotropic movement. Which of the following is not an attribute of a population का एट्रीब्यूट नहीं है, कौन सा नहीं है जी? स्पीसीज का इंटरेक्शन नहीं है। हाँ, पॉपुलेशन में हम देखते हैं एज पैरामीटर देखते हैं, सेक्स रेशो देखते हैं, नेटलिटी रेट देखते हैं, लेकिन स्पीसीज इंटरेक्शन का कोई भी हम जो है वो एक एट्रीब्यूट नहीं देखते, एक पैरामीटर जैसा कुछ भी नहीं देखते। ठीक है, द नेक्स्ट क्वेश्चन है the river popper hypothesis was proposed by किसके द्वारा? हाँ, ये क्वेश्चन हम कह सकते हैं कि शायद ही किसी को पता हो, अ, तो इसका राइट आंसर है जी आपका पॉल लिच, पॉर्लिच, ठीक है। कैसे कैसे तो नाम होते हैं SCIENCE में भी साइंटिस्टों के। द ऑक्सीजनेस एक्टिविटी जो होती है रूबिस्को की वो कहाँ पे स्टार्ट होती है, इसका आंसर दीजिए जरा। ये सी टू साइकिल में स्टार्ट होती है रूबिस्को की एक्टिविटी, ठीक है। रूबिस्को एंजाइम के बारे में आप सी टू साइकिल में पढ़ते हैं। Then, uh, Trichodesmium the cause of redness of Red Sea, समुंदर जो है वो रेड दिखाई देता है किस एल्गी के द्वारा, इस साइनोबैक्टर एल्गी के द्वारा जो है वो हमें रेड दिखाई देता है, ठीक है। वैसे बहुत ही गवर्नमेंट हार्ड क्वेश्चन पूछती है, जल्दी से किसी का क्लियर ही ना हो, है ना, यही कोशिश रहती है गवर्नमेंट की। सीटों को, सीट्स तो निकालती नहीं है और ऊपर से इतना हार्ड पेपर दे दिया जाता है ताकि बच्चे जो है उसको स्कोर ही ना कर पाएँ। Which one, uh, which of the following is the most abundant biomolecule जो है अर्थ पे है, ये क्वेश्चन है मैं मान सकती हूँ बहुत ही ईजी है। सबसे ज़्यादा अबडेंट है सेलुलोज अगर हम बात करें अबडेंट बायोमोलिक्यूल की, अदरवाइज है हमारा रूबिस्को, ठीक है, क्लियर है। Uh, consider the following statement and choose the correct answer using the co-, codes given below, ठीक है। सो कौन सी स्टेटमेंट सही है आप एक बार जरा पढ़ेंगे इसको ध्यान से। Heartwood is less susceptible to fungus and contain less moisture than sapwood, ये बात बिल्कुल ठीक है। हार्टवुड स्टोर करती है secondary metabolites and have a tyloses, ये बात बिल्कुल ठीक है। A R are true, R is the correct explanation of A, ये भी बात बिल्कुल ठीक है। हार्टवुड स्टोर करती है सेकेंडरी मेटाबोलाइट्स को and have a tyloses. So your right answer is first one. Then next, अभी दो ही क्वेश्चन रहते हैं। द सेलेक्ट द गलत स्टेटमेंट बतानी है regarding the facilitated transport in plant. हाँ ये क्वेश्चन इजी है भाई, ठीक है। सो स्पेशल मेम्ब्रेन प्रोटीन लगे होते हैं जो रिक्वायर्ड फॉर द प्रोसेस, बिल्कुल ठीक बात है। फैसिलिटेटेड ट्रांसपोर्ट के लिए मेम्ब्रेन पे कुछ कैरियर प्रोटीन लगे होते हैं जो हेल्प करते हैं कोई भी सेल के बाहर की चीज़ को अंदर ले जाने में, और ये डाउन हिल ट्रांसपोर्ट होता है, ये बात भी ठीक है। इन दिस प्रोसेस में ट्रांसपोर्ट सैचुरेट भी कर जाते हैं, कई बार अंदर बाहर, बाहर के मॉलिक्यूल अंदर इतने ज़्यादा चल जाते हैं कि सैचुरेशन हो जाती है, फिर अंदर मूव ही नहीं करते molecule. It is a non selective process होता है, ये बात बिल्कुल ही गलत है। ये सिलेक्टिव मॉलिक्यूल को ही अंदर जाने देती है। मेम्ब्रेन के अंदर जो प्रो-, जो कैरियर प्रोटीन है वो सिलेक्टिव आयंस को ही अंदर भेजते हैं जिसकी सेल को रिक्वायरमेंट है, अनसेलेक्ट, नॉन सेलेक्टिव को नहीं भेजते, ठीक है। सो ये स्टेटमेंट रॉन्ग है। मैच द, ये मैच करना है जी, ये क्वेश्चन भी अगर आपने जेनेटिक्स को थोड़ा सा डीप में पढ़ा होगा तो आपको पता होगा, ठीक है। सो आपका क्या है इसमें, अगर आप कोई एक आंसर जानते हैं तो आप उस आंसर तक पहुंच पाएंगे, अगर किसी एक ऑप्शन को भी अगर आपको पता है देन।
इसमें आपका जो डोमिनेंट एपिस्टेसिस है उसकी रेशो है जी three twelve ratio twelve ratio three ratio one, ठीक है। सो थ्री तो और किसी में भी है ही नहीं, तो second is your right answer, ठीक है। बी का फर्स्ट है जी आपका रिसेसिव एपिस्टेसिस में three ratio nine ratio three ratio four देखने को मिलती है। देन सी का है आपका फोर्थ नाइन रेशो सेवन, ठीक है। तो कॉम्प्लीमेंट्री जीन जो होते हैं उसकी रेशो जो है ऑलवेज नाइन रेशो सेवन होती है एंड नो इंट्रैक्शन, तो बाकी का तो जो बचा हुआ है वो आपका जो है वो ये होगा, ठीक है। So your right answer is second. Thank you so much. मैं उम्मीद करती हूँ आज का ये लेक्चर आपके लिए काफ़ी बेनिफिशियल रहा होगा और डेफिनेटली इस वीडियो से आपको htet के एग्जाम में बहुत ज़्यादा हेल्प मिलने वाली है। तो बार-बार इस वीडियो को पॉज करके आप अच्छे से क्वेश्चन को देख लीजिए, किस तरह से पैटर्न रहता है, किस टाइप से क्वेश्चन पूछे जाते हैं। Thank you so much.